नमस्कार, हमारे YouTube चैनल पे आप सभी का स्वागत करते हैं। आज के इस वीडियो में आपको हम बताएंगे वी फार्मा के लेटर एंट्री के बारे में बताएंगे, ठीक है। तो देखिए, कुछ बच्चे क्या होते हैं, डी फार्मा होल्डर होते हैं, डी फार्मा कर चुके होते हैं और वे पढ़ने के लिए और इच्छुक होते हैं, तो वी फार्मा करना चाहते हैं, ठीक है। तो आज हम वी फार्मा के लेटर एंट्री के लिए syllabus बताएंगे कि कौन से बुक से आता है और हमें क्या-क्या पढ़ना होता है, ठीक है। तो देखिए, syllabus of examination for B pharma. तो देखिए, हम बात करते हैं टाइम ड्यूरेशन की, हमें एंट्रेंस एग्ज़ाम में कितना समय मिलता है। तो हमें टेस्ट ड्यूरेशन में जो हमें टाइम मिलता है वो दो घंटे का मिलता है, ठीक है। ये दो घंटे का मिलता है और इसमें जो होता है नो नेगेटिव मार्किंग, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है। तो देखिए, इसके syllabus क्या है, इसमें कहाँ से क्वेश्चन आते हैं। तो हम बात करते हैं फार्मास्यूटिक्स फर्स्ट। आप लोगों ने जो डी फार्मा फर्स्ट ईयर में पढ़े हैं, ठीक है, फार्मास्यूटिक्स फर्स्ट और फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री फर्स्ट, फार्माकोग्नोसी और biochemistry and clinical pathology and human anatomy and physiology और health education and community pharmacy subject हैं। इसमें से टोटल जो हमारे क्वेश्चन आते हैं ये लगभग, अ, फिफ्टी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। ये छः बुक से हमें फिफ्टी क्वेश्चन हमें मिल जाएंगे। तो हमारा जो एक क्वेश्चन होता है वो चार नंबर का होता है, ठीक है। तो इस प्रकार इस छः सब्जेक्ट से हमें दो सौ नंबर, ठीक है, हमें आते हैं एग्जामिनेशन में। तो इसी प्रकार बात करते हैं फार्मास्यूटिक्स सेकंड और फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री सेकंड और फार्माकोलॉजी एंड टॉक्सिकोलॉजी और फार्मास्यूटिकल ज्यूरिसप्रूडेंस और drug store and business management और हॉस्पिटल एंड क्लिनिकल फार्मेसी। और ये जो हमारे छः सब्जेक्ट हैं इसमें से टोटल मिला के लगभग पचास क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। तो इसमें से एक क्वेश्चन जो होता है चार नंबर का होता है, तो इसमें से लगभग हमें दो सौ नंबर का हो जाता है। तो इस प्रकार से हमें सौ क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, सौ क्वेश्चन आते हैं और वही चार सौ मार्क का होता है, ठीक है। और ये जो पेपर होता है, ठीक है, एक ही पेपर होता है जो हमारा बी फार्मा लेटर एंट्री के लिए होता है, उसमें सिर्फ एक ही पेपर देना होता है, ये नहीं कि फर्स्ट सेकंड, एक ही पेपर होते हैं। जो टोटल क्वेश्चन होते हैं वो हमारे सौ क्वेश्चन आते हैं और वो चार सौ मार्क के होते हैं, ठीक है। तो इसी प्रकार से हमारे बी फार्मा लेटर एंट्री में, अ, यही syllabus है। देखिए, इसके लिए मार्केट में जो होता है एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए कोई स्पेशल बुक नहीं आती है, तो आप लोग यही जो फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में आप लोगों ने ये बुक पढ़ा है तो इसी ही बुक से चार सौ नंबर का आता है, ठीक है, इससे बाहर कहीं से भी नहीं आता है, ठीक है। तो I hope, मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी।